संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से बैठक बुलाई गई है। ये बैठक शनिवार और रविवार को होनी है, यानी आज और कल। बत्तीस किसान संगठनों की आज साझा बैठक होगी। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं इस वक्त की। आगे की रणनीति पर आज मंथन किया जाएगा संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से। इस दौरान किसान नेता दर्शन पाल की तरफ से कहा गया कि हम एमएसपी पर कानूनी गारंटी चाहते हैं। तो संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी और आगे की क्या रणनीति रहेगी उस पर मंथन किया जाएगा।
बिल्कुल बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, क्योंकि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कृषि कानूनों को वापस लेने की बात कह दी गई, लेकिन अब किसान संगठन फैसला लेंगे और उज्जवल कुमार आपको ज्यादा जानकारी देंगे। हमारे संवाददाता इस वक्त जुड़ रहे हैं। उज्जवल, बहुत बहुत शुक्रिया गुड मॉर्निंग इंडिया प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़ने के लिए। उज्जवल, क्या जानकारी आप हमारे दर्शकों को दे रहे हैं, क्योंकि संयुक्त किसान मोर्चा, अलग अलग किसान संगठन एक होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, रविवार का दिन होगा, एमएसपी पर गारंटी चाहते हैं, क्या आप आगे आने वाले समय में तस्वीर देखते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से एमएसपी को लेकर भी और कृषि कानूनों को लेकर भी कल बात कह दी गई है, लेकिन क्या संतुष्टि होगी? क्या सिंघू बॉर्डर पे पहले जैसा नजारा देख पाएंगे हम कि हाँ रास्ते खुले हुए हैं और सब सामान्य होता नजर आ रहा है, चाहे फिर अलग अलग बॉर्डर का जिक्र करें जहां पर किसान डटे हुए थे? उज्जवल।
बिल्कुल ठीक है। देखिए, जिस तरीके से अगर हम कल की बात करेंगे तो यकीनन सरकार ने जो कल फैसला लिया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो खुद सुबह नौ बजे आते हैं और पूरे देश के नाम वो संबोधन करते हैं, जहां पर वो ये घोषणा करते हैं कि जो किसान मांग कर रहे थे लगातार कि कृषि कानूनों को वापस लिया जाए, आखिरकार वो सरकार ने कृषि कानूनों को वापस ले लिया गया। लेकिन देखिए, जब हम वहां पर पहुंचे, मैं खुद ही देखिए रिपोर्टिंग करने वहां पर पहुंचा था, गाजीपुर बॉर्डर गया तो किसानों से बातचीत करी, लेकिन किसानों का साफ तौर पर कहना था, देखिए जैसे उनके नेता पहले ही साफ कर चुके थे, राकेश टिकैत कह चुके थे कृषि कानून वापस ले लिया है, इसका संयुक्त किसान मोर्चा जो है स्वागत करता है। लेकिन इसी के साथ देखिए उन्होंने अब अपनी और शर्तें जो हैं वो आगे रख दी। उनका कहना है कि एमएसपी पर गारंटी उनको चाहिए, इसके साथ ही जो बिजली का नया संशोधन बिल का एक्ट आया था उसको वापस लेना चाहिए और किसान के जितने अन्य मुद्दे हैं उस पर भी किसानों के साथ सरकार को बैठ के बातचीत करनी चाहिए, तभी कहीं ना कहीं जो है किसान दिल्ली की सीमाओं पर बैठे हुए हैं वो अपने घर लौटेंगे। तो देखिए अभी आने वाला समय बताएगा कि किस तरीके से आगे सारी चीजें होने वाली है, क्योंकि अगर आज की भी बात करें तो देखिए आज जो बत्तीस किसान संगठन है आज और कल उनकी बैठक होने जा रही है। क्योंकि अगर हम कल की बात करें हर्ष, जो राकेश टिकैत थे जिन्होंने कहीं ना कहीं फ्रंट पर आकर इस आंदोलन को लीड किया था, वो कल राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में मौजूद नहीं थे। वो कल देखिए पूना पहुंचे हुए थे, पालघर में थे वो। और आज देखिए तकरीबन दोपहर के, हो सकता है कि दोपहर के बाद जो है संयुक्त किसान मोर्चा की जो है एक बैठक हो सकती है जिसमें आगे की क्या रणनीति है वो तय होगी। लेकिन देखिए अगर हम बात करें उनके आगे के जो कार्यक्रम पहले से उन्होंने सुनिश्चित कर रखे हैं वो जारी रहेंगे। उन्होंने साफ कह दिया कि बाईस नवंबर को जो लखनऊ में महापंचायत होनी थी वो महापंचायत होगी। महापंचायत होने के बाद ही कुछ डिसीजन लिया जाएगा कि आगे की क्या रणनीति रहने वाले, किस तरीके से संयुक्त किसान मोर्चा जो है वो सारे आगे कदम उठाएगा, क्या वो घर लौटेगा या नहीं लौटेगा।
उज्जवल, जिस तरीके से आप जानकारी दे रहे हैं कि महापंचायत भी होनी है और किसानों की तरफ से कहा भी जा रहा है कि आंदोलन अभी खत्म नहीं किया जाएगा, हालाँकि अगर बात करें पीएम नरेंद्र मोदी की, तो उन्होंने राष्ट्र के नाम संबोधन देते हुए कहा कि सब वापस भी ले ली गए हैं और जो भी मांगे किसानों की है वो भी मानी जाएगी और खासतौर पर MSP को लेकर के भी कहा है कि कमेटी गठित की जाएगी। तो आखिर फिर विश्वास क्यों नहीं कर पा रहे किसान?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक सोनिका, देखिए जो आपने सवाल ये आज मेरे से पूछा, यही सेम एग्जैक्ट सवाल जो है कल जब मैं गाजीपुर पहुंचा था बॉर्डर, यही मैंने वहां पे जितने भी किसान बैठे हुए थे उनसे मैंने जब बातचीत करी थी, उनसे लाइव इंटरव्यू के दौरान भी पूछा था, उनसे सारी चीजें बातचीत हुई, उनसे कहा कि आप देखिए जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र के नाम संबोधन दिया, वहां पर उन्होंने बोल दिया कि संवैधानिक।